आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello students, यहाँ क्वेश्चन गिवन है। क्वेश्चन में क्या रखा है कि displacement x of a particle वो आपका वेरी कर रहा है टाइम के साथ में, that is under root of x बराबर दे रखा है आपका टी प्लस फाइव, जहाँ पे एक्स जो है आपका वो मीटर में है और टाइम टी जो है आपका वो सेकेंड में है। तो कहा जा रहा है कि सेलेक्ट द करेक्ट option, ठीक है। तो द पॉइंट इज कि आपका जो रिलेशन दे रखा है डिस्प्लेसमेंट का, that is under root of x is equal to दे रखा है आपका टी प्लस का फाइव। अब यदि मैं दोनों साइड स्क्वायरिंग करता हूँ तो ये आ जाएगा एक्स और ये हो जाएगा टी प्लस फाइव का होल स्क्वायर, जिसको लिख सकते हैं टी स्क्वायर प्लस फाइव का स्क्वायर करेंगे twenty five plus two a b करेंगे तो टू ए बी आपका हो जाएगा टेन टी के बराबर। और हमें यहाँ से निकालना क्या है, हमें यहाँ से निकालना है सबसे पहले वेलोसिटी। तो वेलोसिटी क्या होता है, rate of change of displacement, मतलब कि d x upon d t होता है। तो मैं बोलूँगा टी स्क्वायर को जब डिफ्रेंशिएट करेंगे तो टू टी आएगा, प्लस प्लस पच्चीस मेरा कांस्टेंट टर्म है तो उसका डिफ्रेंशिएशन जीरो, और जब टेन टी को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो दस आ जाएगा। तो यहाँ से जो वेलोसिटी मेरा आ जाएगा it will comes out to be equal to two t plus ten के बराबर, ओके। तो वेलोसिटी मेरा आ गया टू टी प्लस टेन। तो हमें ऑप्शन नंबर सेकंड क्या रखा है कि t is equal to zero पे वेलोसिटी दस मीटर पर सेकेंड है। तो यदि मैं चेक करूँ at t is equal to zero पे तो v बराबर क्या हो जाएगा, टू इंटू का जीरो प्लस का दस, अर्थात t is equal to zero पे वेलोसिटी मेरा आ जाएगा टेन मीटर पर सेकेंड, ठीक है। तो यहाँ से ये वाला ऑप्शन सही है, ठीक। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ एक्सेलरेशन के लिए, तो एक्सेलरेशन क्या होता है हमारा, rate of change of velocity, मतलब कि d v by d t होता है। तो टू टी को डिफ्रेंशिएट करेंगे, टू तो कांस्टेंट है, टी को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो वन आ जाएगा, प्लस टेन को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो जीरो हो जाएगा। तो यहाँ से जो एक्सेलरेशन आ जाएगा वो आपका बराबर आ जाएगा टू मीटर पर सेकेंड स्क्वायर का। और ये आपका कौन सा कैसा वैल्यू है, कांस्टेंट वैल्यू है, कांस्टेंट भी है और साथ साथ आपका पॉजिटिव भी है, ठीक है। तो पॉइंट हमारे यहाँ पे क्या है कि acceleration of the particle is constant, ये तो सही है। थर्ड क्या रखा है कि particle never reverts its direction of motion for t is greater than zero. तो अगर आप यहाँ पे चेक करो तो v का वैल्यू क्या है, टू टी प्लस जीरो है। अगर आप t का कोई सा भी वैल्यू लीजिए, positive value, t is equal to zero लीजिए, वन लीजिए, टू लीजिए, टी वेलोसिटी हमें हमेशा आपका क्या आने वाला है, पॉजिटिव आने वाला है। t is equal to zero पे वेलोसिटी दस आ रहा है और जैसे जैसे आप टाइम बढ़ाओगे वैसे वैसे वेलोसिटी आपका क्या करेगा, इंक्रीज करेगा। तो यहाँ से हम लोग क्या कंक्लूड कर सकते हैं कि जैसे ही आपका टाइम इंक्रीज करेगा तो आपका वेलोसिटी भी क्या करेगा, इंक्रीज करेगा, ठीक है।
और एक और पॉइंट क्या है कि एक्सेलरेशन का जो वैल्यू है वो मेरा पॉजिटिव है और वो कांस्टेंट वैल्यू है, ठीक है। तो एक्सेलरेट करेगा बॉडी, थ्रू आउट एक्सेलरेट हो रहा है और टाइम के साथ साथ आपका वेलोसिटी इंक्रीज भी कर रहा है, ठीक है। तो इस प्रकार से हम लोग कह सकते हैं कि पार्टिकल आपका कभी भी रिवर्स नहीं करेगा डायरेक्शन को, डायरेक्शन ऑफ मोशन को, नहीं तो वहाँ पे वेलोसिटी का वैल्यू निगेटिव हो जाएगा। तो ये भी बात सही है, मतलब कि ये सही है। तो ओवरऑल मैं कहूँगा कि जो डी ऑप्शन है वो आपका करेक्ट है, ठीक है। ऑल ऑफ द अबव जो है वो आपके करेक्ट है। Okay, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।